माई के से अच्छा ससुराल सोई में बरी गर्मी में सोना पड़ता है कम से कम यहाँ एक पंखा लगा दीजे सुना तुमने मम्मी अब इस महरानी को यहाँ पंखा चाहिए क्या और या ना प्लावारिस मेरे पास क्या पैसे का पेड़ लगा है जो तुझ पर खर्च करो खैर मना कि तुझे इस घर में रहने दे रही हूँ चल अब जल्दी से चायनाश्ता बना मेरी जिया को कॉलेज जाना है यह कहकर मोना और जिया वहाँ से चली जाती है और सौम्या रोते हुए अपनी किसमत को कोसने लगती है भगवान आखिर क्या गलती की थी चो तुने मुझ से मेरी माँ चील ली मेरी सौतेली माँ और मेरी बहन जिया मुझ पर बहुत जल्म धाते हैं मॉईके का जो घर आंगन बेटी के लिए खुशियों से भरा होता है पर क्यों वही माईका मुझ बदनसी बेटी के लिए दुखों से भरा हुआ है सौमया फूट फूट कर रोते हुए नाश्ता बनाकर अपनी सौतेली मा और बहन को परोस्ती है तब ही जिया नकरे करती हुई कहती है इयू ममी ये देखो इसने क्या बनाया है इतनी गर्मी में आलू के प्राठे कितना हॉयल है इसमें ये खाकर मुझे अपना फिगर खराब नहीं करना जिया मेरी प्यारी बहन नाराज मत हो देखो मैंने तुम्हारा मन पसंद पास्ता भी बनाया है टामेट मेरी सौतेली बहन कितनी शाप माइंड़ है मैं तो इस तेमरिंड़ा को मां से डाट सुनाने वाली थी बट सड़नी प्लान फेल हो गई ये कहकर घमंडी जिया अपने सैंडल की नोक से जान बूच कर विचारी सौम्या का पैर कुचल कर चली जाती है मा मेरा पैर अम सौरी सौम्या मैंने देखा नहीं जूट मत बोलो जीया मैं जानती हूं तुमने जान बूच कर मेरा पैर को चलाए ये सौनकर मोना सौम्या को खींच कर चाटा मार कर उस पर चला पड़ती है अनात कहिं की मेरी बेटी को जूटा ठहराती है लगता है तु मेरी मार भूल गई है ऐसा कहकर मोना जैसे ही सौम्या को मारने के लिए फ़र से हाथ उठाती है सौम्या हाथ रोक कर कहती है बस कीजी मा बहुत हो चुका बहुर नहीं अरे जब से आप इस घर में मेरी मा बन कर आई है मैं हमेशा आप में अपनी मा की पर चाई को ढूनती रही सोचती रही कि शयद कभी तो आप अपना प्यार भरा हाथ मेरे सर पर फेरेंगी मगर किसीने सची कहा है सौतेली मा सौतेली ही होती है ये सुनकर मोना गोविंद को जूट मूट के आँसू दिखाते हो कहती है गोविंद जी सुना अपने सौमया ने क्या कहा हरे भले मैंने उसे अपनी कोक से जन्म नहीं दिया मगर मैंने इसे अपनी जिया के जैसा समझा है जब इसे अपनी मां की दो बाते बरदाश्ट नहीं हो रही तो ससुराल में सास के तीके ताने कैसे सुनेगी मा जब मैं इस माईके में नौकरों की तरह जिंदगी जी रही हूँ तो ससुराल का शासन भी सहलूंगी सौमया को जवाब देता देखकर गोविंद गुस्से में बिलबिला कर उसे चाबुक से बहुत मारता है ऐसा कहकर गोविंद सौमया को इस टोर रूम में बंद करके कहता है अब ये दर्वाजा सीथे तेरी शादी वाले दिन खोलीगा तब तक सर्ती रहे यहां पर गोविंद मोना और जिया किसी भी हालत में सौमया से जल्द से जल्द छुटकारा पाना चाहते थे सौम्या की शादी के लिए गोविंद ने अपने सभी दोस्तों और पंडित को भी ऐसा लड़का ढूनने को कहा जहां दहेज न देना पड़े और आखिरकार सौम्या की शादी राजेश और संगीता के बेटे येश के साथ गर दी गई जहां मेरी लाडो रानी नरक किसे कहते हैं ये तो अब तुझे ससौराल जाकर पता चलेगा जहां हुकम जताने वाली जेठानी नकरे करने वाली ननद और सास के ताने बाने आठो पहस न पड़ेगा मोना की ऐसी बातों से ससौराल को लेकर सौम्या का मन अब और भी ज्यादा डर से भर गया थोड़ी देर में सौम्या ससौराल पहुंच गई सौम्या का ससौराल बहुत ही आलिशान और बड़ा था मेरे ससुराल वाले तो बहुती अमीर है मा पिता जी ने मुझे दहेच दे कर नहीं भेजा कहीं बाकी बहुओं की तरह मुझे भी दहेच ना लाने के लिए अपने ससुराल वालों से ताने ना सुनने पड़े सौम्या का मन इसी चिंता में खाये जा रहा था तभी संगीता उसकी आरती उतारती है सौम्या बहू क्या सोच रही है इस कलश को गिराकर ग्रह प्रवेश करो जी माजी एक मिनट है रिये सौम्या भावी इसके बाद खुशी और आरती दर्वाजे से लेकर सौम्या के कमरे तक गुलाब के फूल सचाते है अब ग्रह प्रवेश कीजे देवरानी जी इस ससौराल में आपका स्वागत है अपने ससौराल में खुद का खोशियों भरा स्वागत देख सौम्या की आँखों में आसू भराते हैं तभी आरती की बेटी चिंकी सौम्या को एक ग्रिटिंग कार्ट देकर कहती है अपने पती यश्ट का प्यार भरा बरताब देखकर सौम्या की आँखों में खुशी के आशू भराते हैं ये क्या सौम्या तुम रो रही हो? यश जी आप बहुत अच्छे हैं ये मेरी खुश नसीबी है जो मुझे आप जैसा हमसफर मिला है ऐसा कहकर सौम्या यश के गले लग जाती है जिसकी बाद यश उसे गोद में उठा लेता है और दोनों अपने रिष्टे की शुरुवात करते हैं सौम्या पांच बजे उठकर गर्मी में काम करने लगती है जिससे उसकी सास की नींद खुल जाती है और वो किचन में चली जहां सौम्या को पसीने से भीगा हुआ देखकर वो कहती है अरे ये क्या सौम्या पाहु गर्मी के कारण तुपसीने से तर हो गई है और अभी तो सिर्फ पांच बज रही है इतनी जल्दी क्यों उठ गई वो माजी आज मेरी ससुराल में पहली रिसुई है बरतन मांचते हो और साफसफाई करने में साथार तो बजी जाएंगे अरे मेरी प्यारी बहु इन सब कामों के लिए घर में नौकर चाकर है और तुझे गर्मी जेल कर रसुई का काम करने के जरूरत नहीं इसके लिए भोला भहिया है और अभी तो तेरे हाथों की मेंदी भी नहीं चूटी तेक पसीने के मारे क्या हलत बना लिए जा अपने कमरे में जाकर आराम कर अपनी सास केस अपने पन पर सौम्या की आखों के आगे माईकी की कड़वी यादे उभराती है जब उसे ना सिर्फ भरी गर्मी में खाना बनाना पड़ता बलकि बिना पंखे के रसोई में ही रात भर गर्मी में सोना पड़ता सुबह नाश्ते की मेज पर आकर जैसे ही अपने ससुर के पैर चूने आती है तबी राजेश कहता है सौम्या बहू, मेरे पैर छुकर अपने बाओ जी को क्यूँ पापका भागिदार बना रही हो मगर बाओ जी, बहू होने के नाते ये मेरा फर्ज है बेटी, बहू घरागन की लक्षमी होती है और लक्षमी की जगा पैरों में नहीं होती और मेरे लिए तु बहु नहीं मेरी बेटी है अपने ससुर की स्नेह भरी बातों से बहु का दल भराया जिस पिता के प्यार के लिए सौमय अपने माईके में हर पल तरस्ती रही आज वह स्नेह उसे अपने ससुर से मिला देरे देरे सौमय अपने माईके की तमाम कड़वी यादों को भुला कर अपने ससुराल में घुल मिल गई जहां उसकी जिठानी घर के कामों में उसका हाथ बटाती वहीं खुशी स्नेहा को हसाती रहती देवरानी जी ये देखे मैं आपके लिए क्या लाई हूँ चाट पापड़ी ये तो मुझे बहुत ज्यादा पसंद है मगर आर्ती भावी आपको कैसे पता अब दिल से दिल मिलते हैं पसंद ना पसंद अपने आप पता चल जाती है देवरानी जी ये लिजे खाए ये ऐसा कहकर आर्ती बड़े प्यार से सौम्या को चाट पापड़ी खिलाने लगती है तबी सौम्या की आखों के आगे अपनी सोतेली बहन जीया की यादे उभराती है जो ख्वाहिश मुझे अपनी बहन से थी आज वो मुझे अपनी जिठानी की चवी में मिली बगवान तेरे शुक्रिया तुने मुझे को इतना प्यार भरा ससुराल दे कर मुझे बदकिस्मत की जोली में खुशियां ही खुशियां भर दी सौम्या ऐसा सोच ही रही होती है तबी ये शेक नई AC और प्रिज लाता है मा सामान आ गया येश बेटा इस प्रिज को रसोई में और AC को सौम्या बहु के कमरे में सेट कर दे मा जी फिजूल खर्ची की क्या जरूरत थी? जरूरत कैसे नहीं थी? मैं नहीं चाहती कि मेरी नई बहु को अपने ससुराल में किसी चीज की कमी हो और फिर प्रिज की जरूरत तो घर में थी ही और तेरे कमरे का AC भी खराब हो गया था ऐसे में मेरी बहु गर्मी जेले ही मुझे गवारा नहीं क्या हुआ साम्या बहु? क्या सोचने लगी? बस मा जी अपनी खुश नसीबी को सोच रही है मा के चले जाने के बाद और सौतेली मा के आ जाने के बाद मैं अपने माई के में नौकर बन कर रह गई हमेशा मैं अपनी किसमत को कोस्ती थी कि मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ और मुझे हमेशा ये डर सताया करता था कि जब मेरे बाबुल का घर आंगन میरा अपना ही ना हो सका तो ससुराल कैसा मिलेगा मगर मैंने तो कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि मुझे इतना प्यार करने वाला ससुराल मिलेगा सहेली जैसी ननत, बहन जैसी जेठानी और माता पिता से बढ़कर प्यार करने वाले सास ससूर मिलेंगे भगवान करे मुझ जैसा माई का किसी लड़की को ना मिले और अगर मिले तो उन्हें मेरी तरह माई के से अच्छा ससूराल मिले जिन खुशियों के लिए तो हमे अपने माई के में हर दिन तरस्ती रही आखिर में वो प्यार और अपनापन उसे अपने ससुराल में आकर मिला ये कहकर राधा और चिंटू घर के बाहर आकर बैठ जाते हैं तब ही पूरा गाउं आइसक्रीम वाले की आवास से गून जुटता है आइसक्रीम ले लो आइसक्रीम ठंड़ ठंड़ी आइसक्रीम मैंगो आइसक्रीम चोकलेट आइसक्रीम वनीला आइसक्रीम आओ आओ प्यारे प्यारे बच्चों आओ आगया है गर्मियों का बेंजीज ठंड़ ठंड़ आइसक्रीम आवाज सुनकर बहुत सारे बच्चे पैसे लेकर भागते हुए आईस्क्रीम वाले के पास भीड लगा लेते हैं और तरह तरह की आईस्क्रीम खरीद कर खाने लगते हैं वही गरीब बच्चे चिन्टू और राधा ललचाई आँखों से आईस्क्रीम को देख रहे होते हैं ये कहकर पांच साल का गरीब बच्चा चिन्टू घर में आकर अपना गुल लग टटोलने लगता है जिसमें कुल मिलाकर चार रुपए होते हैं पैसे लेकर ना समझ चिन्टू आईस्क्रीम खरीदने आता है आरे ओ फटीचर सपने देख रहा है क्या सबसे सस्ती संत्रे वाली आईस्क्रीम भी दस रुपए की है और तुझे चार रुपए में दो ये दो आइस्क्रीम चाहिए वो भी बेनी लाखी ये पकड़ तेरी चार रुपए और चलबूट यहां से और खात होती नहीं है और आज आते हैं आइस्क्रीम खाने भूखे रहेंगे कहीं के दोनों गरीब बच्चे आखों में आसू लिए रसोई में काम कर रहे अपनी मा कविता के पास आते हैं अरे क्या बात है बच्चो तुम दोनों रो क्यू रहे हो दोनों बच्चे बिलक बिलक कर रोते हुए कविता को पूरी बात बताते हैं मा आइस्क्रीम वाले ने खरीब केगर हमें बगा दिया आपको बताए सोनू, गुडू और हर रोज स्कूल के बाहर आइसक्रीम काते मुझे और रादा को लल्चवाते और हमें गरीब कहकर हमारी हसी उड़ाते मां हमें भी आइसक्रीम कानी है बच्चो हम गरीब हैं और तुम्हारे पिता जी के पास इतने पैसे नहीं है कि वो तुम्हारे लिए आइसक्रीम खरीद कर ला सके चलो, दोनों बाहर जाकर बैट जा और रसोई में गर्मी और धुआ हो रहा है इसके बाद दोनों बच्चे अपनी दादी सरस्वती के पास आ जाते हैं जिसके थोड़ी ही देर में कमल और अरजुन घर लोटाते हैं अरजुन बेटा, पंडिची ने तेरे लिए रिष्टा भेजा है लड़की गरीब घर की है और एक ना एक दिन तो तुझे अपनी ग्रहस्टी बसानी ही है तो अपनी राय बता दे बेटा अरजुन की मंजूरी के बाद सरस्वती अपने बेटे की शादी गरीब घर की पूजा के साथ मंदर में कर देती है और उसे बहु बना कर घर लाती है देवरानी जी, इस कलश को गिरा कर ग्रह प्रवेश करो जी जिठानी जी पूजा भावी, हमारे गरीब परिवार में आपका स्वागत है अपनी जीठानी कविता की ही तरह पूजा भी धीरे-धीरे अपने गरीब ससुराल में ढल जाती है एक दिन की बात है कमल भाईया, मुझे कॉलेज की पीस भरनी है, पैसे दे दीजे अरे छोटी, मुझे शाम तक का समय दे दे, मैं तुझे पैसे दे दूँगा ये कहकर कमल काम पर चला जाता है और कुछ दूर आने के बाद एक कूरेदान में आकर अपनी गरीबी को सोचकर पूट-पूट कर रोते हुए कहता है मुझे माफ कर देना कभी था, मुझे माफ कर देना बच्चो मगर मैं तुम्हें बता भी नहीं सकता कि तुम्हारा बाप इस वक्त बेरोजगार है और घर का चूला जल सके, इसलिए कारखाने से काम छूटने के बाद मुझे छुप छुपा कर कच्रा बीनना पड़ रहा है अपने घर की जरूरतों की प्रती जिम्मेदार होने के कारण काम ना होने पर कमल हर दिन कड़कती, धूप भरी गर्मी में कूडे दान से उठ रही बद्बू जेल कर बेबसी में कूडा बीनता था अरे आज तो इस कूडे दान में जरा भी लोहा प्लास्टिक नहीं आदा दिन बीद गया, मुझे कहीं और जाकर कूडा बीनना चाहिए शायद सडक पर कूडा कच्रा मिल जाए ये कहकर कमल कंदे पर बोरी उठाकर सडक पर निकल पड़ता है जहां प्लास्टिक की बोतले पड़ी होती है तभी उसका गला सूखने लगता है मुझे जोर की प्यास लगी है मगर यहां तो एक भी प्याव नहीं जिससे मैं पानी पीलूं आइस्क्रीम ले लो आइस्क्रीम ठंडी ठंडी मीटी मीटी आइस्क्रीम आइस्क्रीम देखकर कमल जट से वहां जाता है कमल के कंदे पर कच्रे की बोरी देखकर आइस्क्रीम वाला उसे घिनभरी नजरों से घूरते हुए टेड़ा सा जवाब देता है अरे ओ खबारी वाले यह आइस्क्रीम खरीदना तुझ जैसे की आउकाद से बाहर है चाल जाए यहां से अरे भाईया ऐसा क्यों बोलते हो पहले दाम तो बताओ देख यह बड़त स्कॉच आइस्क्रीम है पुरे डेड़ सो की एक है यह डेड़ सो की और वेनिल आइस्क्रीम पूरे सो रुपई की एक है और बताओं यह यह आइस्क्रीम कितनी महंगी है सो रुपई की आइस्क्रीम खाने से अच्छा क्यों न मैं साग सबसी खरीद कर घर ले जाऊ भाईया यह आइस्क्रीम रहने दो बस थोड़ा सा पानी दे दो ताकि मुझे गरीब का गला गीला हो जाए आइसक्रीम वाला कमल को थोड़ा सा पानी पिला देता है और गरीबी के हाथो लाचार कमल आइसक्रीम खाने की ललक के साथ घर चला जाता है इसी तरह कमल का परिवार गरीबी में दिन काटता है तभी रोज की तरह शाम ढलते ही आइस क्रीम वाला गली में आता है आइस क्रीम खालो आइस क्रीम थंडी में थी आइस क्रीम तरह थरह की आइस क्रीम मा देखो आईस्क्रीम वाला आया है आज तो हमें आईस्क्रीम दिला दो बच्चो मेरे पास आईस्क्रीम खरीदने के लिए पैसे नहीं है चिंटू और राधा रोते हुए सरस्वती से आईस्क्रीम खरीदने को कहते हैं दादी मा दादी मा आप ही हमें आईस क्रीम दिला दो ना बच्चों अगर मेरे बस में होता तो मैं तुम्हें डेर सारी आईस क्रीम खिला थी मगर मेरे पास एक खोटा सिक्का नहीं ये सुनकर राधा और चिंटू गुसा होकर कहते हैं पाता नहीं कि ऐसे फ़र टीचर के घर पैदा हो गए हम जिनके पास हमें आईस क्रीम खरीदने के भी पैसे नहीं है हाँ चिंटू तो सही कह रहा है इस घर में हमें दाल रोटी के सिवा कुछ भी नहीं मिलता काश हम भी अमीर घर में पैदा होते क्योंकि उनके बच्चों का जब मन चाता फ्रिच खोल कर आईस क्रीम खाते है और इसलिए कि हम गरीब हैं हमें हमें हमेशा मन मार कर रुखसु का खाना पड़ता है अपने बच्चों को गरीबी का ठटा उड़ाता देखकर कविता गुस्से में राधा और चिंटू को चाटा मारती है बस बहुत हो चुका तुम दोनों का तुम्हें समझना होगा कि हम गरीब हैं तुम्हारे पिता जी और चाचा सारा दिन गर्मी में खोन पसीना बहाते हैं तब जाकर हम गरीब के घर का चूला जलता है कविता भावी पच्चों को मत मारो चलो राधा चिंटू मैं तुम्हें इन पैसों से आईस क्रीम खिलाती हूँ मगर नेहा ये पैसे तो तुम्हारी फीस के हैं? तुमने कहा था कि अगर तुम फीस नहीं भरोगी तो वो तुमें एक्जाम में बैटनी नहीं देंगे सच कहा था भावी मगर मेरा पढ़ना मेरे भतीजे भतीजी की खुशी से बढ़ कर नहीं इन्हें आइस क्रीम खाना है और मैं इन्हें आइस क्रीम खिलाऊंगी तुम रहने दोने हाँ मैं देखती हूं कुछ ये कहकर पूजा कमरे में आकर अपना पर्स टटोलने लगती है जिसमें उसे 10 रुपे मिलते हैं जिससे एक आइस क्रीम खरीद कर वो कहती है ये लो मेरे बच्चों इस आइस क्रीम को मिल बाट कर खा लो दोनों बच्चे खुशी से भरकर आईस्क्रीम बाट कर खा लेते हैं बच्चों को आईस्क्रीम खाता देखकर गरीब ससुराल वाले के मन में आईस्क्रीम खाने की खोई होई इच्छा जाग जाती है अगले दिन नेहा कॉलेज के फीस काउंटर पर आती है यार श्रिया ये फीस काउंटर बंद क्यों है हरे मेरी ललू राम सहेली कर दीना ललू पंती हरे कैश काउंटर पर फीस करने की क्या जरूरत है ला दे, मैं ओनलाइन तेरी फीस बढ़ देती हूँ फीस बढ़ते ही श्रिया को धाईसो रुपे मिलते है देखा, ओनलाइन फीस बढ़ने का फाइदा तुझे डाईसो का कैश बैक मिला है चल, कॉलज की कैंटीन में चलकर बटर स्कॉच आईसक्रीम खाते है श्रिया, मेरे परिवार वालों ने जाने कितने सालों से आईसक्रीम नहीं खाई क्योंकि मेरे भाई जो कमाते हैं उससे घर का दाना पानी चलता है मगर इस धाईसो रुपे से मैं अपने गरीब परिवार वालों को आईसक्रीम खिलाऊंगी बापी वो जब चोड़ो आप बस आइसक्रीम खाओ वरना आइसक्रीम पीगल जाएगी सभी खुशी से आइसक्रीम खाने लगते हैं तभी दोनों गरीब बहों के पती भी आइसक्रीम लेकर घर आते हैं मा, कविता, बच्चो, देखो मैं आईस्क्रीम लाया हूँ अरे, भया, आप भी आईस्क्रीम लाये हैं, मुझे भी आर तनखा मिली थी, इसलिए मैं भी आईस्क्रीम लाया हूँ चिन्टो, आज तो मारे दावत हो गई, पहले तो बुवा अमारे लितनी साड़े आईस्क्रीम लाये थे और अब तो पिताजी और चाज़ा भी आईस्क्रीम लायें अरे, बेटा, आईस्क्रीम के पीछे इतने पैसे खर्च करने के क्या जरूरत थी? मा, रोज रोज तो हम रूखा सुखाई खाते हैं, अगर थोड़े पैसे खर्च करने से हम भाई अपने परिवार की खुशी खरीच सकते हैं, तो हर्ज क्या है? ये कहकर कमल सभी को आईस्क्रीम देते हैं और आखिरकार कविता और पूजा का गरीब ससुराल खुशी से भर कर उस रोज आईस्क्रीम खाता है कितना फर्क है ना, कहां तो अमीरों का घर ठाट बाट से परिपूर्ण होता है, वहीं ये गरीब जिन्दगी भर हड़ियां गला कर भी रूखा सूखा खिला कर अपने परिवार का पेट पालता है मगर अच्छी पहनने और खाने की खुआहिश तो सभी को होती है, फिर चाहे वो गरीब हो या अमीर